नमस्कार दोस्तों, मैं आदित्य पटेल Winners के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूं। Railway NTPC के रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद एक बार फिर से हाहाकार मच चुका है और होना भी चाहिए, क्योंकि जो गड़बड़ियां हैं या जिस तरीके से रिजल्ट आया है उस सब के बारे में जान के आपको भी आश्चर्य होगा और आपके भी मन में गुस्सा आएगा कि यार ये क्या हो रहा है आखिर, है ना। 2019 में हम बोल सकते हैं चुनावी लॉलीपॉप था या जो भी कहा जाए, 2019 में रेलवे का नोटिफिकेशन जारी किया गया था, ठीक है। एग्जाम का कोई भरोसा नहीं, कोई अता पता नहीं था। 2021 में काफी डिजिटल प्रोटेस्ट हुआ, आप सब ने, हम सब ने मिलके इसको लेके कैंपेन चलाई, तब जाके जैसे तैसे इसका जो एग्जाम का रिजल्ट आया, ठीक है। एग्जाम पहले तो बड़ी मुश्किल से हुआ, फिर हुआ तो रिजल्ट बड़ी मुश्किल से आया। अब रिजल्ट आया है तो रिजल्ट फिर गड़बड़ हुआ, इसके लिए फिर आपको यहाँ पे अब फिर से डिजिटल प्रोटेस्ट और सारी चीजों का प्लान चल रहा है। मतलब कुल मिलाकर हर चीज के लिए लड़ना ही पड़ रहा है, हर चीज में गड़बड़ है ना। मतलब या तो रोज, रोजगार को लेकर सरकार को कोई चिंता नहीं है, या फिर ऐसे लोगों को बिठा के रखा है कि उनका क्या ही कहा जाए, है ना। तो पहले तो वैकेंसी बड़ी मुश्किल से आई, वैकेंसी आई तो एग्जाम बड़ी मुश्किल से हुआ, फिर रिजल्ट की लड़ाई, अब रिजल्ट आया तो वो गड़बड़। अब वापस से सभी टीचर, सभी लोग एकजुट होकर वापस से इसके लिए काम कर रहे हैं। एक बच्चे का मतलब ऐसे लाखों बच्चे हैं, पैंतीस हजार वैकेंसीज निकली थी, लगभग बीस गुना लोगों को सिलेक्ट करने के बारे में कहा गया था, लगभग सात लाख लोगों को सिलेक्ट करना था, लेकिन एक बच्चा चार चार पांच पांच जगह सिलेक्ट हुआ है। एक ही बच्चे का रोल नंबर आप चार चार पांच पांच अलग अलग कैटेगरीज में देख सकते हैं। इस तरीके से सात लाख रोल नंबर्स को पूरा बनाया गया, जो कि बहुत गलत है, है ना। कुछ ऐसी भी चीजें जिसपे हमें ध्यान देना चाहिए, उसमें मैं बात करूंगा। लेकिन रिजल्ट मतलब मुझे तो सिंपल सा ऐसा लगता है कि ये एक जल्दबाजी में बिना सोचे समझे लिया गया डिसीजन था कि रेलवे की वैकेंसी निकाल दो, जो होगा बाद में देखा जाएगा, सब संभाल लेंगे अपन लोगों को। तो पहले तो ये बहुत भारी पड़ गया। अब एग्जाम कराने की कोई मंशा नहीं थी, एग्जाम बड़ी मुश्किल से कराया, फिर एग्जाम कराने के बाद रिजल्ट देने की कोई मंशा नहीं थी, रिजल्ट बड़ी मुश्किल से दिया। अब उसमें भी हड़बड़ी में, जल्दबाजी में कुछ भी दे दिया, मतलब कुछ भी चल रहा है, है ना। कुल मिला के ये एक बड़ी गलती, मुझे ऐसा लगता है जो सरकार ने एक बड़ी गलती कर दी, जो अब उनको भारी पड़ रही है कि रोजगार देने का उन्होंने कमिटमेंट कर दिया और नोटिफिकेशन जारी कर दिया, और कुछ भी चल रहा है इसमें, कुछ भी चल रहा है, है ना। यहां पे आप मेरे पीछे एक स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, इस पे भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन मैं आपको कुछ और फैक्ट्स बता देता हूं। पैंतीस हजार पोस्ट के लिए लगभग डेढ़ करोड़ बच्चों ने अप्लाई करा था, उसमें से सात लाख लोगों को सिलेक्ट किया जाना था, एक बच्चा चार चार पांच पांच पोस्ट के लिए सिलेक्ट हो गया।
ठीक है। अच्छा, अब वहां पे उनका ये पॉइंट आ रहा है, है ना। एक चीज यहां पे मैं जितने भी अगर कोई टीचर देख रहे हैं तो मैं एक चीज आपसे भी कहूंगा, क्योंकि हम प्रोटेस्ट करेंगे, हम सब आपके साथ हैं, स्टूडेंट्स को इसमें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन यहां पर ना रेलवे ने भी एक पॉइंट इसको मेंशन करा था। कई लोगों ने कहा है कि ऐसा तो कुछ लिखा ही नहीं था, लेकिन जब मैंने नोटिफिकेशन में इसको ध्यान से देखा तो ये चीज यहां लिखी हुई है। मतलब हम नो डाउट सरकार के ऊपर प्रेशर बनाएंगे कि रिजल्ट फिर से दो, वापस से इसको सही करके दो, लेकिन कहीं अगर हम इस चीज को लेकर और बड़े लेवल पर लेकर जाते हैं और अगर इस पैराग्राफ को मुद्दा बना लिया जाता है तो शायद जो रिजल्ट है हमें वही एक्सेप्ट करना भी पड़ सकता है, क्योंकि यहां पे बहुत स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, if candidates are eligible for more than one level of 7 CPC as per their educational qualification, they have to give common first stage exam and corresponding second stage exam for each level. इसका मतलब क्या है कि अगर कोई बच्चा एक से ज्यादा पदों के लिए एलिजिबल है तो उसको अलग-अलग के लिए हम बुलाएंगे और उसे अलग-अलग परीक्षाएं भी देनी पड़ेंगी। यानी आप एक से ज्यादा अलग-अलग कैटेगरीज में या अलग-अलग पोस्ट के लिए सिलेक्ट हो जाते हो तो आप मान लीजिए किसी बच्चे का चार अलग-अलग पदों के लिस्ट में उसका नाम है, उसको चार बार सीबीटी टू देना पड़ेगा, सबके लिए अलग-अलग। तो कहने का मतलब है कि इस चीज को बहुत सिंपल बनाया जा सकता था, लेकिन हम इसको बेवजह और कॉम्प्लिकेटेड कर रहे हैं। हर जोन का अपना सिस्टम, हर बोर्ड का अपना सिस्टम, हर वैकेंसी पे बच्चा चार चार पांच पांच एग्जाम्स देगा। मतलब बिना सोचे समझे या जो भी इसको कहा जाए, लेकिन जो भी है बड़ा गलत है, क्योंकि अल्टीमेटली बच्चों का नुकसान है। और आप जो बच्चा भाई पांच जॉब तो वो करेगा नहीं, करेगा तो कोई एक, तो आप उसकी जो सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी आप उसकी उसी को दे दो। आप उसको पांच अलग-अलग जगह बुला रहे हो, पांच बार एग्जाम लोगे, अल्टीमेटली जॉब तो आप एक ही दोगे, लेकिन उसके चक्कर में चार जो दूसरे बच्चे उसके लिए आ सकते थे वो अब नहीं आ पाएंगे। तो कहीं ना कहीं इसको सुधारने की जरूरत है। और मुझे तो ये सिस्टम बिल्कुल समझ नहीं आया कि यार किसने ये दिमाग लगाया है, किसने ये सोचा है, क्योंकि बड़ा हम उलझा रहे हैं, है ना। बोला गया सात लाख बच्चों को सिलेक्ट करने का, हमने ढाई तीन लाख बच्चों में ही काम निपटा दिया और पूरा बच्चों को उलझा दिया। लेकिन एक बात समझिए कि लोग इतने बेवकूफ नहीं है, बच्चे इतने बेवकूफ नहीं है कि अगर इस तरीके से आप चीजें करेंगे तो वो मान जाएंगे। तो इसके लिए सभी टीचर्स एक हो रहे हैं, लगातार मीटिंग्स और सा, सारी चीजें चल रही हैं। जब भी इसके लिए कोई ट्विटर कैंपेनिंग प्लान होगी, डिजिटल प्रोटेस्ट प्लान होगा, उसकी इंफॉर्मेशन आपको दी जाएगी और आपको उसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना है, क्योंकि ये हम सब के हक की लड़ाई है। ठीक है, दो हज़ार उन्नीस से दो हज़ार बाईस आ चुका है, लेकिन अभी तक कोई ठिकाना ही नहीं है कि कब तो रिजल्ट आएगा और कब ज्वाइनिंग देंगे। मतलब कितने लाखों करोड़ों युवाओं का भविष्य खराब हो रहा है, बर्बाद कर दिया है वैसे तो ये बोलना चाहिए, लेकिन अभी भी किसी को कोई पड़ी नहीं है। लेकिन मेरा सजेशन है कि आप, अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप इस बात का ध्यान रखें कि धैर्य नहीं खोना है। और भी अपॉर्चुनिटीज हमारे पास है, इसमें जो किया जा सकता है, जो किया जाना चाहिए वो करने का पूरा प्रयास करेंगे, लेकिन धैर्य रखें, पढ़ाई अपनी जारी रखें और जो बेटर हो सकता है वो करने का जरूर प्रयास करेंगे। तो मैंने सोचा एक वीडियो बनाकर आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दूं कि आखिर चल क्या रहा है, हो क्या रहा है, है ना। कट ऑफ की तो अभी हमने बात ही नहीं करी। कट ऑफ 80 85, मतलब 92 94 मार्क्स लाने वालों का सिलेक्शन हो रहा है। कई बच्चों ने मैसेज करा कि सर मेरे 82 आए, मेरा सिलेक्शन ही नहीं हुआ। मतलब यार क्या चल रहा है? 85, 90, 95 पे कट ऑफ जाएगा तो क्या होगा इस देश का? ठीक है, कहीं ना कहीं कुछ तो बड़ा गड़बड़ है, या फिर कुछ ऐसे लोगों के हाथ में कमान सौंप दी गई है जिन्हें कुछ आता जाता नहीं है। लेकिन आप एक बात समझें कि यार आप करोड़ों बच्चों के भविष्य के साथ खेल रहे हो, आपकी बेवकूफी कित, कितने लोगों पे भारी पड़ रही है इसका जरा भी अंदाजा नहीं है। तो इस बारे में जरूर सरकार को सोचना चाहिए, है ना। जो भी इसके लिए जिम्मेदार है उसको जरूर सोचना चाहिए कि यार हम क्या कर रहे हैं, बच्चे कितने उम्मीद से कितने लंबे समय से बैठे हुए हैं और हम बड़े आसानी से बड़े मजाक के साथ जो है उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, जो कि बहुत ज्यादा गलत है। और ये एक समय है जिसमें सभी टीचर, सभी स्टूडेंट को एक होना चाहिए और इसका विरोध करना पड़ेगा। और जो भी डिजिटल प्रोटेस्ट होगी उसमें हम सब लोग मिलकर लड़ेंगे और जीतेंगे भी। बस यही आपके साथ शेयर करना था। बहुत बहुत धन्यवाद।